किसी को कभी दुख मत देना क्यूंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुनी होकर लोटती है हस्ते रहा करो चिंता करने के लिए आगे बुढ़ापा भी आएगा याद रखना साहब जब तक आप काम के हैं लोग आपको पहचानेंगे लेकिन याद रहे दिया जलने के बाद माचिस की तीरी फेंक दी जाती है बड़पन वह गुण है जो पद से नहीं संसकारों से प्राप्त होता है परायों को अपना बनाना उतना मुश्किल नहीं जितना अपनों को अपना बनाए रखना जिन्दगी का एक उसूल हमेशा याद रखना पहचान सब से रखना लेकिन भरोसा खुद पे करना वो ना कागज रखता है ना किताब रखता है फिर भी वह सारी दुनिया का हिसाब रखता है स्वाद और विवाद दोनों को छोड़ दो स्वाद छोड़ो तो शरीर को फाइदा विवाद छोड़ो तो संबंदों का फाइदा गलती स्विकारने और गुनाह छोड़ने में कभी देर न करें क्योंकि सफर जितना लंबा होगा वापसी उतनी मुश्किल होगी सब को सुखी रखना बेशक हमारे हाथ में नहीं है पर किसी को दुखी न करें ये जरूर हमारे हाथ में है किसी को अपनी पसंद बनाना कोई बड़ी बात नहीं पर किसी की पसंद बन जाना बहुत बड़ी बात है जीवन जितना साधा रहेगा तनाव उतना ही आधा रहेगा जबरदस्ती कोई ठुकरा दे तो हस कर जी लेना क्योंकि मुहबबत की दुनिया में जबरदस्ती नहीं होती कहते हैं भगवान सबका भाग्य लिखता है यदि ऐसा होता तो वो परमात्मा हम सभी बच्चों का भाग्य बहुत ही सुन्दर लिखता दुनिया में कोई भी दुख नहीं पाता पर ऐसा नहीं है वास्तम में ईश्वर ने हम सबको कर्म रूपी एक ऐसी कलम दी है जिसके द्वारा हम जैसा चाहें अपना भाग्य लिख सकते हैं कदम छोटे हो या बड़े मन्जिल को पाने के लिए बस चलते रहना जरूरी है श्रद्धा ज्यान देती है नम्रतामान देती है और योगतास्थान देती है पर तीनों मिल जाएं